हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। तो कैसे हैं आप सब? तो आज हम बनाएँगे खूब सारे ग्रो बैग्स जिससे हमारी छत पे वज़न भी ना हो और हम खूब सारे प्लांट्स लगा सकें। तो देखिए ये कितनी खूबसूरत सी तितली जो कि कैसे खुश होके इस फूल पे इस फूल पे बैठती है। तो कितनी प्यारी सुबह है हमारी इस तितली के साथ। तो चलिए बना लेते हैं कुछ ग्रो बैग्स। तो ये सारे रैपर्स हैं जो कि निकलते हैं, जैसे कि सर्फ हुआ या ओट्स हुए या कॉर्नफ्लेक्स हुए, देखिए चाय पत्ती, कसूरी मेथी जो भी होते हैं, मैं इन्हें फेंकती नहीं हूँ और इन्हें रख लेती हूँ, जिससे मैं एक अच्छे और टिकाऊ ग्रो बैग्स बना लेती हूँ अपने गार्डन के लिए। तो चलिए पहले तो इन्हें कट कर लेते हैं और इस तरीके से आप कट कर लीजिए ऊपर से सबको। और बहुत ही अच्छे काफ़ी दिनों तक चलने वाले ग्रो बैग बन के रेडी हो जाते हैं, जिससे कि हमारी छत पर वज़न भी नहीं होता, क्योंकि जिन लोगों का टेरेस गार्डन है तो उन्हें थोड़ी मिट्टी ज़्यादा या बड़े बड़े गमले होने से डर रहता है कि छत पे वज़न ना हो तो इसी वजह से हमें इस तरीके से यूज़ करना चाहिए इनका। तो इस तरीके से देखिए फोल्ड कर दें इसे, और आप चाहे तो स्टेपलर लगा दें, नहीं तो इसे अच्छे से दबा के प्रेस कर दोगे नाखून से तो भी ये अच्छे से खुलेगा नहीं और अच्छा बना रहेगा इसी तरीके से। तो, तो देखिए ये रेडी हो गए। और जो सिल्वर कलर का होता है ना अंदर से, उसे आप इस तरीके से उल्टा कर लीजिए तो बिल्कुल एकदम से ग्रो बैग की तरह लगता है जैसे हमें ऑनलाइन मिलते हैं। तो देखिए ओट्स का था जिसमें ओट्स पड़े भी थे थोड़े से, तो ये मैंने उल्टा कर लिया और एकदम से बहुत सुंदर सा ग्रो बैग बन के तैयार हो जाएगा हमारा। तो देखिए इस तरीके से और अंदर ही साइड इसे मोड़ दीजिए, और इस तरह मोड़ने से भी खुलते नहीं है ये, स्टेपलर लगाओगे तो और भी मजबूत हो जाएंगे, लेकिन मैं नहीं लगाती कभी भी। तो ये देखिए कितने सारे ग्रो बैग्स बन के रेडी हो गए मेरे। तो अब इन्हें हम इस तरीके से छोटे छोटे होल बना देंगे इसमें काफ़ी सारे, जिससे पानी अच्छे से निकल जाए इसमें से और प्लांट को अच्छे से एयर मिलती रहे। तो देखिए इस तरीके से करने के बाद सारे हमारे ये तैयार हो जाएंगे, बिल्कुल लाइट वेट प्लांटर्स यानी ग्रो बैग्स। तो ये मिट्टी बना के रेडी रखी थी मैंने, जिसमें वर्मी कंपोस्ट, सैंड और ये अपनी नॉर्मल मिट्टी और बाकी का फंगिसाइड भी डाल दीजिए, बरसात का टाइम है। तो ये है गोबर खाद भी डाली थी मैंने इसमें, तो ये मैं भर के रख दूँगी सारे। तो देखिए इस तरीके से ये रेडी हो गए मेरे। चाहे तो इसमें आप बीज लगाइए या फिर आप सब्जी उगाइए, कटिंग्स लगाइए, जो भी करना है। और ज़्यादा सीजनल प्लांट के लिए भी लगाओ आप, अच्छा है, क्योंकि सीजनल प्लांट के लिए ये फिर से खाली हो जाते हैं और ज़्यादा खूब दिनों तक चलते हैं। तो चलिए पहले मैं आपको दिखा देती हूँ इसमें कुछ ग्रो करने से पहले कि मेरे कितनी सालों से लगे हुए हैं और मेरे पास काफ़ी सारे हैं। तो चलो देखते हैं। तो देखिए ये है स्नेक प्लांट जिसमें लगा हुआ है, और एक ये है जो कि नमकीन का पैकेट था ये ये तो मैंने ऐसे ही कर दिया था नॉर्मल। ये तीन साल से लगा हुआ मेरा प्लांट है और ये मैंने छोटा सा लगाया था। देखिए आप इसकी ग्रोथ देख ही रहे हो और थोड़ी सी मिट्टी है तो कितना अच्छा ग्रो हो रहा है और ना तो कोई पॉलीथीन ख़राब हुई है ना कुछ भी। और एक है ये स्नेक प्लांट जो कि आटे के बैग में लगा हुआ है तो ये भी मैंने छोटा सा लगाया था। अब इतना इस भर दिया है पॉलीथीन को कि इसके बीस से भी इसमें से बेबी प्लांट निकल रहे हैं, देखिए। तो ये भी करीब तीन चार साल से लगा हुआ है, क्योंकि पॉलीथीन इतनी जल्दी ख़राब नहीं होती है। और ये ये है छोटा सा, जो कि इसमें मैंने कटिंग लगाई थी जेट प्लांट की तो वो भी अच्छे से चल रही है, खूब देख ही रहे हो आप। और कितना चमकीला एकदम से प्लांट है, और ये बूंदी के पैकेट में लगा हुआ है, बूंदी पैकेट आता है उसी रैपर में। और एक इधर आ जाते हैं स्नेक प्लांट पे फिर से तो ये एक मैंने सिंगल डंडी लगाई थी, उसी से इसमें इतना सारा हो रखा है कि आप कहीं भी ग्रो करें और देखिए कितने सारे बेबी प्लांट निकले हुए हैं। और ये अब जाके ख़राब हुई है पॉलीथीन, क्योंकि ये से करीब चार साल हो गए इसमें लगे हुए। और एक ये आ जाता है, ये है देखिए ये भी आटे का बैग है, तो जिसमें मैंने कोचे प्लांट लगाया हुआ है। आप देख ही पा रहे हो कितनी अच्छी ग्रोथ हो रही है इन सब प्लांटों की, क्योंकि कोई प्लांट ख़राब भी नहीं होता है इनमें। और ये इतना लाइट वेट है कि आप एक ही हाथ से उठा सकते हो इतने भारी को भी, क्योंकि ये बड़ा लग रहा है लेकिन भारी नहीं है। और ये है एक छोटा सा जो कि डब्बे में से हम प्लांटर बनाते जो भी करते कट करते हैं, उसी का ढक्कन है, उसमें भी मैंने ये ट्रेंगल हार्ट ग्रो कर लिए क्योंकि मैं ज़्यादातर छोटे छोटे पॉट्स ही यूज़ करती हूँ कि वज़न ना होने के कारण। और मुझे अच्छा भी लगता है इन छोटे छोटे प्लांटों में प्लांट लगाना, क्योंकि कहीं भी उठा दो ना, कहीं भी रख दो, तो इसी तरीके से ये खूब अच्छे भी लगते हैं और चलते भी हैं। और अगर पॉलीथीन को आपको देखने में अच्छा नहीं लगता तो इनके आगे आप ऐसे छोटे छोटे प्लांट या अच्छे ऐसे प्लांट रख लीजिए, इन्हें अंदर रख लीजिए तो कोई दिक्कत नहीं होगी। ये भी एक रेन लिली थी जो डब्बे में लगी हुई थी दो तीन साल से। और ये देखिए शैम्पू के डब्बे में लगा हुआ मेरा पर्सनल, जो कि तीन साल हो चुके हैं इसे भी, येलो कलर का है, अभी इस पर फ्लावर नहीं आ रहे हैं। और ये दिखाती हूँ आपको एक अजूबा, जो कि <laughs> च्यवनप्राश का डब्बा है। ये है मेरा तीन साल से लगाया हुआ एक छोटी सी कटिंग से प्लांट। आज इसमें इतना वेट है, चलो दिखाती हूँ, पर उससे पहले ये तितली देख लीजिए, जो कि मैं आपके लिए वीडियो ही बना रही थी, तभी ये अचानक से आई तो मैंने इसे भी वीडियो में ले लिया, क्योंकि इसका भी हक बनता है भाई, क्योंकि मेहनत कर रही है देखिए, और कितनी खूबसूरत सी है। तो चलिए इसे तो घूमने दीजिए, इसका इनका तो काम ही है। और अब देख लेते हैं इसको। तो देखिए, आज इसमें इतना वेट है कि आप बिना सपोर्ट के इसे रख नहीं सकते हैं और बिना कोई केयर के ये ज़रा सी मिट्टी है। कितनी मिट्टी होगी आप अंदाज़ा लगा ही सकती हो, च्यवनप्राश के डब्बे में कितनी आ सकती है। तो उसमें भी इतना अच्छा प्लांट है ये, सच में मुझे बहुत खुशी होती है। और ये है देखिए मेरे स्नेक प्लांट, जो कि घी के डब्बे हैं किचन से निकले हुए, उन्हें मैंने बस ऐसे नॉर्मल सा पेंट कर दिया था, उसी में लगा दिए थे। और ये फिर से आ जाते हैं, देखिए टाइट का जो सर्फ का पैकेट होता है उसमें लगा हुआ है, डेविस बैकबोन है ये। तो ये भी देखिए कटिंग से लगाया हुआ है और ये भी कितना खूब बड़ा प्लांट है। और इसमें साथ ही लगी है नाइन ओ क्लॉक, जिसमें वाइट कलर के फ्लावर आते हैं और एक साथ में एक और। तो ऐसे ही सारे काफ़ी सारे हैं, मैं और भी आगे आपको वीडियो में दिखाऊंगी कितने सारे प्लांट्स हैं मेरे पास ऐसी पॉलिथीन में लगे हुए। और ये है मैंने मूंगफली ग्रो की है पहली बारी, तो अच्छे से ग्रो हो गई है और खूब अच्छे से डाली थी, लेकिन गिलहरी इतनी है कि खाई जाती है। और ये देखिए मैंने कटिंग लाई, जो भी फटावा आ गया है इसमें। तो देख रहे हो आप कितना एकदम से अच्छा आइडिया है छत पर खूब अच्छा खूब सारे प्लांट लगाने का, और जैसे वजन भी नहीं हो और हमारा शौक भी पूरा हो। तो आज इनमें मैं बीज डालती हूँ जो मैंने ग्रो बैग्स बनाए थे सारे। तो देखिए ये मूंगफली है, मिर्ची है, बाकी की अपराजिता है जिसकी ये फली है, उससे मैंने बीज निकाल लिए हैं इसके। और है फोर ओ क्लॉक और सनफ्लावर और कुछ है ये आ, एक और है फोर आफ्टरनून फ्लावर होता है रेड कलर का, उसके बीज हैं। और ये है लौकी के। तो चलिए इन्हें डाल लेते हैं और आपको इसका रिजल्ट भी दिखाऊंगी एक हफ्ते बाद। और देखिए कि सेंसिवेरिया है जो कि मैंने अपने प्लांट से ही निकाला है। तो ये हॉट केस था मेरा जो ख़राब हो गया था, इसमें भी मैंने मिट्टी डाल दी है और इसमें ही मैं लगा दूंगी। जड़ तो नहीं है लेकिन इस टाइम तो ग्रो हो ही जाएगा हंड्रेड परसेंट ये, क्योंकि मैंने पत्तियों से भी उगाए हैं, तो ये ये तो अच्छा प्लांट है। तो देखिए इसी तरीके से मैं ज़्यादातर लाइट वेट ही चीज़ें यूज करती हूँ उसके लिए, गार्डन के लिए, जिससे वजन ना हो। वजन का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। तो ये देखिए मूंगफली मैंने डाल दी है और ये मिर्ची डाल दूंगी। इसी तरीके से मैं सारे बीज इसमें ग्रो कर दूंगी। और ये एक बात और है कि मैं जब भी कोई, हर कोई बोलता है कि कटिंग्स या फिर बीज ग्रो होने के लिए शेडी एरिया में रखिए, शेडी एरिया में रखिए, मेरा ऐसा कुछ नहीं है। मैं हमेशा धूप में ही कटिंग्स लगाती हूँ, धूप में ही बीज डालती हूँ और सब इतने अच्छे से ग्रो होते हैं, अच्छे से खूब चलती हैं कि पूछो मत। तो देखिए ये मैंने पानी डाल देती हूँ सब में। और पानी डालने के बाद मैंने इन्हें कहीं भी उठा के नहीं रखूँगी। और ये धूप हो रखी है क्योंकि मैं घर का काम करने के बाद ही थोड़ा आ पाती हूँ, क्योंकि सुबह सबके लिए नाश्ता ये सब देना पड़ता है, तो थोड़ा टाइम लेट ही मिल पाता है गार्डन के लिए। तो देखिए ये लगा दिए मैंने और कितना अच्छे से पानी इनमें से निकला है, एकदम से सूख रहे हैं देखिए तो इनमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती कि पानी रुके इनमें। और ये कि ये है कटिंग जो कि कटिंग नहीं है, पौधा ये सॉरी छोटा सा, जो कि एक कीड़ा इस तरीके से लगा है मेरे उस पर मनी प्लांट में, जो कि बहुत काट दिए हैं। तो मैं इसे और दूसरी जगह भी ग्रो कर रही हूँ, जिससे मेरे पास कोई दिक्कत ना होने होने के लिए, क्योंकि पत्ते ऐसे करके रख दिए, पूरा गमला ही ख़राब कर दिया है। तो ये लगा दिया मैंने। तो इसी तरीके से ये छोटे छोटे डब्बे थे जो कि किचन से घी के निकले हुए थे, उन्हें भी मैंने पेंट करके इतने सुंदर से बना लिए हैं और खूब सुंदर सा गार्डन लगता है ये छोटे छोटे प्लांटरों से और ग्रो बैग से भी। और पीछे रख दी थी मैं ग्रो बैग्स, जिससे पता भी नहीं चलता है कि किसमें लगे हुए हैं। तो इसी तरीके से आप करिए और अपनी छत को सेव करिए और उसके बाद अपने शौक़ को पूरा करिए। तो देखिए, और ज़्यादातर आपको मेरे गार्डन में छोटे छोटे प्लांटर्स ही मिलेंगे। तो कैसा लगा वीडियो? अगर अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Okay bye.